मंगला गौरी वरत कथा पौरानिक कथा के अनुसार एक समय की बात है। एक शहर में धरमपाल नाम का एक व्यापारी रहता था। उसकी पत्नी काफी खुबसूरत थी और उसके पास काफी संपत्ती थी। लेकिन उनके कोई संतान नहीं होने के कारण वे काफी दुखी रहा कर करते थे। इश्वर की कृपा से उनको एक पुत्र की प्राप्ती हुई लेकिन वह अलपायू था। उसे यह श्राप मिला था कि 16 वर्ष की उम्र में सांप के काटने से उसकी मौत हो जाएगी। संयोग से उसकी शादी 16 वर्ष से पहले ही एक युवती से हुई जिसकी माता मंगला गौरी वरत किया करती थी। परिणाम स्वरूप उसने अपनी पुत्री के लिए एक ऐसे सुखी जीवन का आशीरवाद प्राप्त किया था जिसके कारण वह कभी विधवा नहीं हो सकती थी। अत अपनी माता के इसी वरत के प्रताप से धरम पाल की बहु को अखंड सौभाग्य की प्राप्ती हुई। इस वजह से धरम पाल के पुत्र ने सौ साल की लंबी आयू प्राप्त की। तभी से ही मंगला गौरी वरत की शुरूआत मानी गई है। इस कारण से सभी नव विवाहित महिलाएं इस पूजा को करती हैं तथा गौरी वरत का पालन करती ह और अपने लिए एक लंबी सुखी तथा स्थाई वैवाहिक जीवन की कामना करती है, जो महिला उपवास का पालन नहीं कर सकती, वे भी कम से कम पूजा तो करती ही हैं। देवी मंगला गौरी की प्रतिमा को नदी या पोखर में विसरजित कर दी जाती है। अप्थरादी भी अपना जीवन सुख पूर्वक गुजारते हैं। ऐसी इस वरत की महिमा है, कथा सुनने के बाद सोलह लड़ू अपनी सास को तथा अन्य सामगरी ब्राह्मन को दान कर दें। पांच साल तक मंगला गौरी पूजन करने के बाद पांचवें वर्ष के सावन के अंतिम मंगलवार को इस वरत का उद्ध्यपन करना चाहिए। जियोतिश शास्त्र के अनुसार जिन पूरुशों की कुंडली में मांगलिक योग है, उन्हें इस दिन मंगलवार का वरत रख कर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करनी चाहिए। इस से उनकी कुंडली में मौजूद मंगल का अशुभ प्रभाव कम होगा और दामपत्य जीवन में खुशहाली आएगी। प्रकृत्य भद्राय नियता, प्रणता, इस्मताम, श्री गणे शामविका अभ्याम, नम, ध्यानम समर्पयामी, उमा महेश्वरा अभ्याम, नम हरीमों मंगले, गौरी विवाह बाधाम नाशय स्वाहा। से महिलाओं को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। मास अतिप्रिय है, इसी लिए श्रावन मास के सोमवार को, शिवजी और मंगलवार को माता गौरी, अर्थात पार्वती जी की पूजा को शास्त्रों में बहुत ही शुभ बताया गया है। मंगला गौरी वरत के प्रभाव से विवाह में हो रहे विलंब समाप्त हो जाते हैं, तथा जातक को मंचाहे जीवन साथी की प्राप्ति होती है। साथ ही दामपत्य जीवन सुखी रहता है और तीनों लोकों में ख्याती मिलती है। इस वरत को विवाहिता प्रथम सावन में पिता के घर और शेश चार वर्ष पति के घर यानि ससुराल में करने का विधान है। शास्त्रों के अनुसार जो स्त्रियां सावन महीने में मंगलवार के दिन वरत रख कर मंगला गौरी की पूजा करती हैं, उनके पति पर आने वाला संकट टल जाता है और वह लंबे समय तक दामपत्य जीवन का आनंद प्राप्त करती हैं। मंगला गौरी वरत पूजा विधी इस दिन वरती को नित्य कर्मों से निवृत्त होकर संकल्प करना चाहिए कि मैं संतान, सौभाग्य और सुख की प्राप्ती के लिए मंगला गौरी वरत का अनुष्ठान कर रही हूँ। ततपश्चात आचमन एवं मार्जन कर, चैकी पर लाल कपढधा बिछा कर, उस पर माता की प्रतिमाव चित्र के सामने उत्तरा भिमुख बैठ कर, प्रसन भाव में एक आठे का दीपक बना कर, उसमें सोलह बातियां जलानी चाहिए। इसके बाद सोलह लड्डू, सोलह फल, सोलह पान, सोलह लॉंग और इलायची के साथ सुहाग की सामगरी और मिठाई माता के सामने रख कर, अश्ट गंध एवं चमेली की कलम से, भोजपत्र पर लिखित मंगला गौरी यंत्र स्थापित कर, विधिवत विनियोग न्यास इसके बाद मंगला गौरी की कथा सुने, इसके बाद मंगला गौरी का सोलह बत्यों वाले दीपक से आरती करें। कथा सुनने के बाद सोलह लड़ू अपनी सास को तथा अन्य सामगरी ब्रह्मन को दान कर दें। पांच साल तक मंगला गौरी पूजन करने के बाद पांचवें वर्ष के सावन के अंतिम मंगलवार को इस व्रत का उद्ध्यपन करना चाहिए। ज्योतिश शास्त्र के अनुसार जिन पुरुशों की कुंडली में मांगलिक योग है, उन्हें इस दिन मंगलवार का व्रत रखकर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करनी चाहिए। इस से उनकी कुंडली में मौजूद मंगल का अशुभ प्रभाव कम होगा। एसे में सावन में आने वाले सभी मंगलवार का विशेश महत्व होता है। इस व्रत को सुहागिन महिलाएं और कुंवारी कन्या दोनों ही रखती है। यह व्रत माता पार्वती को समर्पित है। मंगला गौरी व्रत को बहुत ही शुभ फलदाई बताया गया है। आईए ज जानते हैं इस व्रत की क्या है। मंगला गौरी व्रत डेट 30 जुलाई पहला मंगला गौरी व्रत 30 जुलाई दूसरा मंगला गौरी व्रत 6 अगस्त तीसरा मंगला गौरी व्रत 13 अगस्त चोथा मंगला गौरी व्रत मंगला गौरी व्रत के शुभ मुहूर्त 23 जुलाई 2022 सर्वार्थ सिध्ध योग सुभ ज इसके लिए भी यह वरत रखा जाता है। पति-पत्नी के बीच के रिष्टे मधुर होते हैं। इसके अलावा संतान सुख की प्राप्ती के लिए भी यह वरत किया जाता है। यदि किसी कन्या के विवाह में बाधाएं आ रही है। मांगलिक दोश है तो वह भी इस वरत को रख सकते हैं। मंगला गौरी वरत विधी मंगला गौरी वरत के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदी के बाद वरत का संकल्प लें। इसके बाद भगवान शिव के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर जल चड़ाएं।